बहुत बड़ी खबर आ रही है उत्तराखंड में कौमन सिविल कोट की तयारी है और उत्तराखंड में विशे सत्र बुलाये जाएगा सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर आ रही है विधान सभा में ड्राफ्ट कमेटी की रिपोर्ट रखी जाएगी और उत्तराखंड में ज 2022 का विधान सभा चुनाओ था उसके ठीक पहले एलान हुआ था सरकार बनते ही कमेटी का ठित की गई और अब उसे लागू करने के तैयारी है क्या जानकारी मिल रही है बिल्कुल हमें सुत्रों से जानकारी मिली है कि उत्राखंड में बहुत जल्द और मैं जल्द भी नहीं कर रहा हूं बहुत जल्द विधान सभा का विशेश सत्र बुलाया जाएगा और उस सत्र में ड्राफ कमेटी की रिपोर्ट रखी जाएगी और विधान सवा में पारित होने के बाद इसे लागू किया जाएगा और यह सब बहुती तेजी से होगा इसमें देर नहीं होगी एक जानकारे में आपको ये भी देता हूँ कि सिर्फ ड्राफ जो ये तयार किया है ड्राफ कमेटी ने उन्होंने पूरा कानून तयार करके दिया है जिस तरह से इस कानून को लागू किया जाएगा तो जो वैधानिक अर्चने थी उन अर्चनों को भी अब पूरा कर लिया ग रासे उत्राखंड में विधान सभा का विशे सत्र और उसमें कौमन सिविल कोड को पास किराने के कवायत की जाएगी ये बहुत बड़ा डेवलोपमेंट होने जा रहा है जी बिलकुल शुक्रिया विशे का आपका इस बड़ी खबर पर जादकारी देने के लिए तो ये तस्वीर आ रही है और बड़ी खबर ये है कि कौमन सिविल कोड उत्राखंड में जल्द नहीं बहुत जल्द लागू हो सकता है इसकी तैयारिया पूरी कर ली गई है और विशे स सत्र बुलाने की भी तैयारी है उत्राखंड विधान सबा का जो भी कानूनी और वैधानी कर्चने थी उनको दूर कर लिया गया है और बहुत जल्द उत्राखंड में यू सी सी को लागू करने की तैयारी है और इस संबंध में विधान सबा का विशे सत्र भी बुलाया जा सकता है तो ये इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है सदन में इस रिपोर्ट को रखा जाएगा ABP News आपको रखे आगे